दोस्तों नमस्कार, K P Teacher ACADEMY आपका हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूँ आप स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। आज हम 500 क्वेश्चन सीरीज का फोर्थ पार्ट स्टार्ट करेंगे, जिसमें 30 क्वेश्चंस हैं और यह क्वेश्चंस टॉपिक वाइज हैं और लास्ट एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस हैं, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। अगर क्वेश्चन पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा, और चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन को प्रेस कर लें, नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो आज का हम जो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, पहला तो सफल समावेशन को निम्नलिखित की आवश्यकता होती है सिवाय। तो क्वेश्चन CTET 2012 में पूछा गया क्वेश्चन है। ऑप्शन देखेंगे इसकी, पृथक्करण फर्स्ट ऑप्शन है, सेकंड है अभिभावकों की भागीदारी, सेकंड है क्षमता संवर्धन, फोर्थ है संवेदनशील बनाना। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि सफल समावेशन निम्नलिखित की आवश्यकता होती है सिवाय इसके, मतलब एक नहीं है इसमें, बाकी तीन यहाँ पे फॉलो कर रहे हैं। तो जैसे कि आप आंसर देखेंगे, आंसर करेक्ट होना चाहिए यहाँ पे हमारा फर्स्ट, पृथकीकरण अलग करने पे, तो फर्स्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बाल अपराधी सॉरी अपराधी बालक कौन होते हैं, माफ कीजिएगा। फर्स्ट ऑप्शन है जो असामाजिक कार्य करते हैं, सेकंड है जो शिक्षक के लिए सिरदर्द होते हैं, थर्ड है जो कक्षा में अव्वल आते हैं, फोर्थ है जो समाज में रहना पसंद नहीं करते हैं। बीटेट 2011 क्वेश्चन पूछा गया है कि बाल अपराधी कौन होते हैं, तो आंसर बताइए, 5 सेकंड का समय आपके पास में। तो जैसे कि बात करते हैं, आंसर करेक्ट होगा इसके अकॉर्डिंग हमारा फर्स्ट, जो असामाजिक कार्य करते हैं, जो कार्य समाज में नहीं मान्य होते हैं और वो कार्य कर रहे हैं बच्चे, तो उसी को क्या कहते हैं हम लोग, बाल अपराधी या अपराधी बालक कहते हैं। तो आंसर हमारा हो जाएगा यहाँ पे फर्स्ट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रमापीकृत परीक्षण क्यों कराए जाते हैं? फर्स्ट ऑप्शन है मंदबुद्धि बालकों की पहचान के लिए, सेकंड है प्रतिभाशाली बालकों की पहचान के लिए, थर्ड है पिछड़े बालकों की पहचान के लिए, फोर्थ है बहरे बालकों की पहचान के लिए। बीटेट 2011 में क्वेश्चन पूछा गया है कि प्रमापीकृति परीक्षण क्यों कराए जाते हैं। तो जैसे कि हम बात करेंगे, यह मंदबुद्धि बालकों की पहचान के लिए प्रमापीकृति परीक्षण कराए जाते हैं। तो आंसर इसका अकॉर्डिंग होगा हमारा यहाँ पे फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पढ़ने में धीमे बच्चों की जरूरत होती है। फर्स्ट ऑप्शन है कक्षा में समूह या सामूहिक ध्यान, सेकंड है शिक्षक की अलग से पहल, थर्ड है कोई हस्तक्षेप नहीं, फोर्थ है दंड प्रक्रिया। यह क्वेश्चन जे टेट 2011 में पूछा गया क्वेश्चन है। पढ़ने में धीमे बच्चों की जरूरत किस प्रकार से होती है या किस प्रकार से उनकी पहल करनी चाहिए, क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो आंसर दिए यहाँ पे, आंसर करेक्ट होगा इसके अकॉर्डिंग हमारा शिक्षक की पहल, तो आंसर हमारा हो यहाँ पे सेकंड। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पांचवी कक्षा की दृष्टिबाधित विद्यार्थी, फर्स्ट ऑप्शन है को निचले स्तर की कार्य करने की छूट मिलनी चाहिए। सेकंड है कि माता पिता और मित्रों द्वारा उसे दैनिक कार्यों को करने में सहायता की जानी चाहिए। थर्ड है के साथ कक्षा में सामान्य रूप से व्यवहार किया जाना चाहिए और श्रव्य सीडी के माध्यम से सहायता उपलब्ध कराई जानी चाहिए। फोर्थ है के साथ कक्षा में विशेष व्यवहार किया जाना चाहिए। यह क्वेश्चन CTET 2011 में पूछा गया क्वेश्चन है कि पांचवी कक्षा में विद्यार्थी है वह दृष्टिबाधित है, उसके प्रकार से किस प्रकार की सहायता करनी चाहिए। तो उसके आंसर दीजिएगा यहाँ पे। आंसर करेक्ट होगा इसके अकॉर्डिंग हमारा थर्ड, के साथ कक्षा में सामान्य रूप से व्यवहार किया जाना चाहिए और श्रव्य सीडी के माध्यम से सहायता उपलब्ध करानी चाहिए। थर्ड आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन पसंद आए तो लाइक करते हैं हाथ हाथ में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कक्षा पांच के न्यून दृष्टि वाले बालकों को फर्स्ट ऑप्शन है निम्न स्तर के कार्य करने के लिए माफ करना उचित है। सेकंड है उसके दैनिक कार्य में उसके माता पिता और मित्रों को सहायता करनी चाहिए। थर्ड है कक्षा में सामान्य रूप से बर्ताव करना चाहिए और ऑडियो सीडी की जरिए सहायता प्रदान करनी चाहिए। फोर्थ है कक्षा में विशेष बर्ताव करना चाहिए। जैसे कि क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कक्षा पांच के न्यून दृष्टि वाले बच्चों को किस प्रकार से कार्य करानी चाहिए, तो जो आंसर दीजिए यहाँ पे पांच सेकंड है समय आपके पास में। तो आंसर करेक्ट होगा इसके अकॉर्डिंग हमारा कक्षा में सामान्य रूप से बर्ताव करना चाहिए और ऑडियो सीडी के जरिए उनकी सहायता प्रदान करनी चाहिए या उन्हें सहायता देनी चाहिए। तो आंसर हमारे यहाँ पे हो जाएगा थर्ड। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यह क्वेश्चन यूपी टेट 2011 में आया हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखेंगे अगला, निम्न में से कौन सी मानसिक मंदता की विशेषता नहीं है? फर्स्ट ऑप्शन है बुद्धि लब्धि का 25 से 70 के मध्य होना चाहिए। थर्ड है, सॉरी सेकंड है धीमी गति से सीखना और दैनिक जीवन की क्रियाओं को न कर पाना। थर्ड है वातावरण के साथ अनुकूलन में कठिनाई। फोर्थ है अंतर्वैयक्तिक संबंधों का कमजोर होना। रीटेट या आरटेट 2011 में क्वेश्चन पूछा गया है, अब रीट हो गया है ये क्वेश्चन, सॉरी माफ कीजिएगा, पहले ये आरटेट था राजस्थान का, अब ये रीट कर दिया राजस्थान में। 2011 में क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन है यहाँ पे कौन सी मंदता या मानसिक मंदता की विशेषता नहीं है, क्वेश्चन नहीं में पूछा गया है, तो इसके अकॉर्डिंग हमें आंसर देना है। तो आंसर दीजिए यहाँ पे, इसके अकॉर्डिंग आंसर होगा हमारा अंतर्वैयक्तिक संबंधों का कमजोर होना, फोर्थ आंसर हो जाएगा हमारे यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
निःशक्त बालकों की शिक्षा के लिए प्रावधान किया जा सकता है। फर्स्ट ऑप्शन है समावेशित शिक्षा द्वारा, सेकंड है मुख्य धारा से डालकर, थर्ड है समाकलन द्वारा, फोर्थ है इनमें से कोई नहीं। आर टेट 2011 में क्वेश्चन पूछा गया है ये। तो निःशक्त बालकों की शिक्षा के प्रावधान के लिए किस प्रकार से कार्य किया जा सकता है? आंसर दीजिए यहाँ पे। आंसर होगा यहाँ पे हमारा फर्स्ट, समावेशित शिक्षा द्वारा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। आपकी कक्षा का एक बच्चा मोहन बोलते समय अकलाता है, आप उसकी शिक्षा के प्रबंधन हेतु क्या आवश्यक कदम उठाएंगे? फर्स्ट ऑप्शन है उसमें अध्ययन की गलत आदत पर नियंत्रण कराएंगे। सेकंड है प्रधानाचार्य से उसकी शिकायत कराएंगे। थर्ड है उस, उसको कक्षा से बाहर जाकर पढ़ने को कहेंगे। फोर्थ है विशेष शब्दों के उच्चारण को उससे एक बार में ही पढ़ने को कहेंगे। तो क्वेश्चन बोला रहा है कि आपकी कक्षा में एक बच्चा है मोहन नाम का, वह बोलते समय अकलाता है और उसकी शिक्षा प्रबंधन हेतु आप क्या कदम उठाएंगे? यह क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो आंसर दीजिए यहाँ पे, पांच सेकंड समय आपके पास में। आंसर यहाँ पे हो जाएगा हमारा फर्स्ट हो जाएगा, उसमें अध्ययन की गलत आदतों का नियंत्रण करेंगे, फर्स्ट आंसर हो जाएगा हमारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक शारीरिक विकलांग बालक के लिए विद्यालय में निम्न में से क्या आवश्यक रूप से होना चाहिए? फर्स्ट ऑप्शन है बालक के लिए कक्षा कक्ष में प्रवेश की उचित सुविधा का प्रदान प्रबंध। सेकंड है बालक के लिए भोजन का प्रबंध। थर्ड है बालक के लिए निःशुल्क शिक्षा का प्रबंध। फोर्थ है बालक के लिए आवास का प्रबंध। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि एक शारीरिक विकलांग बालक है, उसके लिए विद्यालय में किस प्रकार से आवश्यक रूप से होने चाहिए? तो आंसर दीजिए यहाँ पे, पांच सेकंड है समय आपके पास में। आंसर करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा बालक के लिए कक्षा कक्ष में प्रवेश की उचित सुविधा का प्रबंध। तो फर्स्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। आप अपनी कक्षा में अधिगम को सरल बनाने के लिए दृश्य सामग्री का उपयोग करते हैं, ऐसी स्थिति में कक्षा के किन छात्रों को सबसे कम लाभ होगा? फर्स्ट ऑप्शन है जो पढ़ने में सामान्य स्तर के हैं, सेकंड है जो पढ़ने में उच्च स्तर के हैं, थर्ड है जो पढ़ने में निम्न स्तर के हैं, फोर्थ है जो आंखों से अधिक देख पाते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा रहा है कि आपकी कक्षा में अधिगम को सरल बनाने के लिए दृश्य सामग्री का प्रयोग करने करते समय ऐसी स्थिति में आप कक्षा के किन छात्रों को सबसे कम लाभ होगा, सबसे कम लाभ होगा, इस प्रकार से पूछा जा रहा है क्वेश्चन में। तो जैसे कि आप बात करेंगे कि जो पढ़ने में उच्च स्तर के होंगे उन्हें सबसे कम लाभ होगा, तो आंसर इसके अकॉर्डिंग हमारा हो जाएगा सेकंड। अगला क्वेश्चन देखेंगे।
किसी बालक की मानसिक प्रक्रियाओं एवं व्यवहारों के अध्ययन के लिए बाल मनोविज्ञान विधि है। फर्स्ट ऑप्शन है साक्षात्कार विधि, सेकंड है व्यक्तिगत अध्ययन विधि, थर्ड है निरीक्षण अथवा बहिर्दर्शन विधि, फोर्थ है ये सभी। तो क्वेश्चन पूछा है कि किसी बालक की मानसिक प्रक्रिया एवं व्यवहार के अध्ययन के लिए बाल मनोवैज्ञानिक विधि कौन सी है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो आंसर दीजिए यहाँ पे, इसके अकॉर्डिंग आंसर हुआ हमारे यहाँ पे साक्षात्कार विधि, ये बाल मनोवैज्ञानिक विधि है या कह सकते हैं बाल मनोवैज्ञानिक विधि है। सेकंड है व्यक्तिगत अध्ययन विधि, निरीक्षण अथवा बहिर्दर्शन विधि। तो इसका अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट होगा हमारे यहाँ पे ये सभी। ये सभी किस प्रकार की विधि है, बाल मनोवैज्ञानिक विधि है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। आपकी कक्षा में कुछ बालक शारीरिक रूप से निशक्त, कुछ बालक मानसिक रूप से निशक्त और बाकी बालक सामान्य हैं। आपके अनुसार उन्हें कक्षा कक्ष में बैठने की निम्न में से कौन सी व्यवस्था सर्वाधिक उपयुक्त होगी? फर्स्ट ऑप्शन है बालकों को कक्षा में कहीं भी बैठने की सुविधा प्रदान की जाए। सेकंड है शारीरिक रूप से निशक्त बालकों को सबसे आगे बिठाया जाए। थर्ड है मानसिक रूप से निशक्त बालकों को सबसे आगे बिठाया जाए। फोर्थ है सामान्य बालकों को सबसे आगे बिठाया जाए। तो जैसे क्वेश्चन पूछा रहा है कि आपकी क्लास में कक्षा में कुछ बालक कैसे हैं, शारीरिक निशक्त बालक हैं और कुछ कैसे हैं मानसिक निशक्त बालक हैं, बाकी बच्चे सामान्य हैं। आपके अनुसार आप जैसे टीचर हैं तो आपके अनुसार कक्षा में कक्षा कक्षा में बैठने की निम्न किस प्रकार की व्यवस्था सबसे अच्छी होगी या उपयुक्त होगी, इस प्रकार से क्वेश्चन में कहा जा रहा है। तो यहाँ पे आंसर दीजिए, आपके पास हम पांच सेकंड का समय है। तो आंसर यहाँ पे करेक्ट होना चाहिए हमारा यहाँ पे फर्स्ट, बालकों को कक्षा में कहीं भी बैठने की सुविधा प्रदान की जानी चाहिए, जिस प्रकार से बच्चों को स्वतंत्र माहौल लगे और लोकतांत्रिक प्रकार का माहौल वातावरण में हो और बच्चों में स्वतंत्र सीखने की भावना उत्पन्न हो। तो आंसर हो जाएगा हमारे यहाँ पे फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखते हैं। समस्यात्मक बालक वे हैं जिनका व्यवहार और व्यक्तित्व गंभीर रूप से असामान्य होता है, यह किसका कथन है? फर्स्ट ऑप्शन है वैलेंटाइन का, सेकंड है क्रोवा क्रो का, सेकंड है सॉरी थर्ड है स्किनर का, फोर्थ है जीन पियाजे का। तो जैसे क्वेश्चन पूछा रहा कि समस्यात्मक बालक वे हैं जिनका व्यवहार व्यक्तिगत गंभीर रूप से असामान्य है, यह कथन किसने दिया? कथन पूछा गया किस मनोवैज्ञानिक द्वारा यह दिया गया है। तो आंसर दीजिए यहाँ पे, आंसर इसका अकॉर्डिंग हो हमारा फर्स्ट वैलेंटाइन ने यह कथन दिया। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगर क्वेश्चन पसंद आते हैं तो लाइक करते हैं साथ में, चैनल को शेयर करते हैं दोस्तों के साथ में वीडियो को। क्वेश्चन देखते हैं। कक्षा में एक बच्चा अपनी अपंगता के कारण तिरस्कृत कर दिया जाता है, शिक्षक को उसे पढ़ाने हेतु अभिप्रेरित करने के लिए उसकी कौन सी आवश्यकता की पूर्ति करनी होगी? फर्स्ट ऑप्शन है शारीरिक आवश्यकता, सेकंड है सुरक्षा की आवश्यकता, थर्ड है संबंध जोड़ने की आवश्यकता, फोर्थ है सम्मान पाने की आवश्यकता। तो आंसर दीजिए, पांच सेकंड का समय आपके पास में।
तो इसके अकॉर्डिंग आंसर होगा हमारा भाई थर्ड, संबंध जोड़ने की आवश्यकता। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शारीरिक रूप से भिन्न बालकों के अंतर्गत आते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है श्रवण क्षति युक्त बालक, सेकंड है दृष्टि क्षति युक्त बालक, थर्ड है बहुल विकलांग बालक, फोर्थ है ये सभी। तो क्वेश्चन पूछा गया कि शारीरिक रूप से भिन्न बालकों में या बालकों के अंतर्गत आते हैं, तो आंसर दीजिए, पांच सेकंड का समय आपके पास में। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर होगा यहाँ पे ये सभी, क्योंकि शारीरिक रूप से जो बालक होते हैं या क्षतिग्रस्त बालक होते हैं तो ये सभी होंगे कि श्रवण शक्ति सुनने युक्त बालक, सुनने में समस्या है, देखने में समस्या है, और विकलांग बालक, तो ये सारे बालक इसमें आएंगे ये सभी। तो आंसर हमारा हो जाएगा यहाँ पे फोर्थ। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मनोसामाजिक रूप से भिन्न बालकों के अंतर्गत नहीं आते हैं। क्वेश्चन नहीं में पूछा गया है, आंसर भी उसी के अकॉर्डिंग देना है। फर्स्ट ऑप्शन है समस्यात्मक बालक, सेकंड है अपराधी बालक, थर्ड है मानसिक रूप से पिछड़ा बच्चा, फोर्थ है संवेगात्मक रूप से अशांत बालक। तो मनोसामाजिक बालक के रूप में पूछा गया है तो किसके अंतर्गत नहीं आता है, तो आंसर दिए यहाँ पे। तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे हमारा मानसिक रूप से पिछड़ा बच्चा, इसके अंतर्गत नहीं आता है, तो थर्ड आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कक्षा कक्ष में पढ़ाई में पिछड़े हुए बालकों के प्रति आपका दृष्टिकोण। फर्स्ट ऑप्शन है उनके पिछड़ेपन के कारणों को ढूंढने में, सेकंड है सभी का ठेका हमने थोड़े ही लिया है यह सोचकर उन पर ध्यान नहीं देंगे, थर्ड है अन्य बालकों के समान ही उन्हें समझेंगे, फोर्थ है उन्हें अन्य बालकों से अलग समझेंगे। तो क्लास क्वेश्चन सॉरी क्वेश्चन पूछा रहा है कक्षा कक्ष में पढ़ाई में पिछड़े हुए बालकों के प्रति आपका दृष्टिकोण किस प्रकार का होगा, अगर आप टीचर हैं तो आंसर दीजिए, पांच सेकंड का समय आपके पास में। तो इसका अकॉर्डिंग आंसर होगा हमारा ये फर्स्ट, उनके पिछड़ेपन होने के कारण को ढूंढेंगे और पता करेंगे, आंसर फर्स्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक बालक मानसिक रूप से पिछड़ा हुआ है, आपको यह आपको क्या सिखाना पसंद करेंगे या उसको आप क्या सिखाना पसंद करेंगे। फर्स्ट ऑप्शन है नियमित पाठ्यचर्या की पढ़ाई, किंतु उन्हें कम या काम के लिए दुगना समय देंगे। सेकंड है उन्हें आवश्यक बातें रटा देंगे। थर्ड है उन्हें अकेले यात्रा करने, पैसे खर्च करने, हिसाब रखना आदि जैसे व्यवहारिक क्रियाकलापों के माध्यम से सक्षम बनाएंगे। फोर्थ है उन्हें अपनी पसंद का कार्य करने देंगे। तो जैसे क्वेश्चन पूछा कि एक बालक मानसिक रूप से क्या है, पिछड़ा हुआ है, तो आप उसे क्या सिखाना पसंद करेंगे, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो आंसर दीजिए यहाँ पे, पांच सेकंड का समय आपके पास में।
तो इसको अकॉर्डिंग आंसर होना चाहिए हमारा, उन्हें केवल यात्रा करने, पैसे खर्च करने, हिसाब रखना आदि जैसे व्यवहार क्रियाकलापों के माध्यम से सक्षम बनाएंगे। तो आंसर करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा थर्ड। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक पिछड़ा या पिछड़े बालकों की शिक्षा के स्वरूप में कौन सी बातें सम्मिलित की जानी चाहिए? फर्स्ट ऑप्शन है विशेष शिक्षण विधियों का प्रयोग, सेकंड है विद्यालय में विशिष्ट कक्षाओं की व्यवस्था, थर्ड है विशेष पाठ्यक्रम की व्यवस्था, फोर्थ है ये सभी। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि एक पिछड़े बालकों की शिक्षा के रूप में कौन सी बातें सम्मिलित की जानी चाहिए? तो आंसर दीजिए यहाँ पे, पांच सेकंड का समय आपके पास में। तो इसका अकॉर्डिंग आंसर होना चाहिए हमारा विशेष शिक्षा विधियों का प्रयोग करना चाहिए, विद्यालय में विशेष कक्षाओं की व्यवस्था करनी चाहिए, विशेष पाठ्यक्रम की व्यवस्था करनी चाहिए। तो इसका अकॉर्डिंग आंसर हमारा हो जाएगा फोर्थ, ये सभी बातें होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। पिछड़े बालक का शिक्षा के क्षेत्र में विकास करने के लिए क्या करना चाहिए? फर्स्ट ऑप्शन है पिछड़ेपन के कारणों की खोज करना, सेकंड है व्यक्तिगत ध्यान, थर्ड है पाठ्यंतर क्रियाओं की व्यवस्था, फोर्थ है ये सभी। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि पिछड़े बालकों की शिक्षा के क्षेत्र में विकास करने के लिए क्या किया जाना चाहिए? तो आंसर दीजिए, पांच सेकंड का समय आपके पास में। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर होना चाहिए पिछड़ेपन के कारणों की खोज करना चाहिए, व्यक्तिगत ध्यान देना चाहिए, पाठ्यंतर क्रियाओं की व्यवस्था करनी चाहिए। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर होगा हमारा फोर्थ, ये सभी कार्य करने चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से क्या मानसिक रूप से पिछड़े बालकों की विशेषता है? विशेषता पूछी गई है पिछड़े बालकों की। तो फर्स्ट ऑप्शन है संवेगात्मक रूप से अस्थिर, सेकंड है रुचियां सीमित होती हैं, थर्ड है निरंतर अव्यवस्था का होना, फोर्थ है ये सभी। तो आंसर दीजिए यहाँ पे। इसके अकॉर्डिंग आंसर होगा हमारे यहाँ पे पिछड़े बालक जो मानसिक रूप से पिछड़े बालक होते हैं, संवेगात्मक रूप से या संवेगात्मक रूप से अस्थिर होते हैं, उनकी रुचियां सीमित होती हैं, निरंतर अव्यवस्था का होना, ये सभी कारण पाई जाती है, ये सभी विशेषताएं होती हैं। तो आंसर फोर्थ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। मानसिक रूप से पिछड़े बालक या बालकों की विशेषता, क्वेश्चन के बाद से देखेंगे तो थोड़ी टेक्निकल प्रॉब्लम आ गई थी यहाँ पे। मानसिक रूप से पिछड़े बालकों की विशेषता नहीं है। फर्स्ट ऑप्शन है शैक्षणिक या शैक्षिक उपलब्धि सामान्य बालक से कम, सेकंड है पिछड़ेपन का कारण वंशानुगत, थर्ड है पिछड़ेपन का कारण वातावरण, फोर्थ है निर्देश देना समस्या नहीं। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा कि मानसिक रूप से पिछड़े बालकों की विशेषता नहीं है, नहीं है क्वेश्चन पूछा गया। तो आंसर दीजिए यहाँ पे, पांच सेकंड है समय आपके पास में। तो क्वेश्चन आंसर देखेंगे यहाँ पे, आंसर दीजिएगा। तो आंसर करेक्ट होगा इसका कोई नहीं हमारा फोर्थ, निर्देश देना समस्या नहीं है, फोर्थ आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ब्रेल लिपि का प्रयोग किस प्रकार के विकलांग बालकों की शिक्षा व्यवस्था के लिए किया जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है अंधे बालकों के लिए, सेकंड है श्रवण दोष युक्त बालकों के लिए, फोर्थ है सॉरी थर्ड है विकलांग बालकों के लिए, फोर्थ है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा रहा है कि ब्रेल लिपि का प्रयोग किस प्रकार के बालकों के लिए या शिक्षा व्यवस्था के लिए किया जाता है। तो आंसर दीजिए, पांच सेकंड का समय आपके पास में। तो इसका अकॉर्डिंग आंसर हो जाएगा हमारा फर्स्ट आंसर हो जाएगा अंधे बालकों के लिए ब्रेल लिपि का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जिस बालक में विकलांगता की व्यापकता अधिक है वह निम्न में से किससे प्रभावित नहीं होता है? तो क्वेश्चन नहीं है पूछा गया, तो ऑप्शन देखेंगे। फर्स्ट ऑफ शारीरिक रूप, सेकंड है संवेगात्मक, थर्ड है मानसिक, फोर्थ है सांस्कृतिक। तो क्वेश्चन एक बार समझेंगे, जिस बालक में विकलांगता व्यापकता की अधिक है वह निम्न किससे प्रभावित नहीं होता है? तो आंसर दीजिए, पांच सेकंड का समय आपके पास में। इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट होगा फोर्थ, सांस्कृतिक से प्रभावित नहीं होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दृष्टि से संबंधित दोष मानव के किस विकास पर प्रभाव नहीं डालते हैं? फर्स्ट ऑप्शन है शारीरिक एवं मानसिक, सेकंड है शैक्षिक व व्यवसायिक, थर्ड है संवेगात्मक, फोर्थ है सांस्कृतिक। तो क्वेश्चन पूछा है कि दृष्टि संबंध से दोष मानव के किस विकास पर प्रभाव नहीं पड़ता है यह डालता है। तो आंसर दीजिए इसके अकॉर्डिंग, पांच सेकंड का समय आपके पास में। आंसर करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा फोर्थ, सांस्कृतिक। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन पसंद आए तो लाइक करते हैं, साथ में वीडियो को शेयर करते हैं दोस्तों के साथ में। क्वेश्चन देखेंगे, शैक्षिक पिछड़ेपन की पहचान के लिए अनिवार्य तत्व है। फर्स्ट ऑप्शन है आनुवंशिकता की जांच, सेकंड है वातावरण का प्रभाव, फोर्थ है बुद्धि परीक्षण, सॉरी थर्ड है बुद्धि परीक्षण, फोर्थ है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि शैक्षिक पिछड़ेपन की पहचान के लिए अनिवार्य तत्व है, तो अनिवार्य तत्व के बारे में पूछा गया, बताइए यहाँ पे। पांच सेकंड समय आपके पास में, आंसर दीजिएगा। आंसर करेक्ट हो गया इसके अकॉर्डिंग हमारा थर्ड, बुद्धि परीक्षण। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसको समस्यात्मक बच्चा कहा जा सकता है? फर्स्ट ऑप्शन है पिछड़े बालक को, सेकंड है मंदबुद्धि बालक को, थर्ड है प्रतिभाशाली बालक को, फोर्थ है चोरी करने वाले बालक को। तो क्वेश्चन बोला है कि किसको समस्यात्मक बालक कहा जा सकता है, तो आंसर दीजिए। पांच सेकंड का समय आपके पास में। तो यहाँ पे आंसर करेक्ट होना चाहिए हमारा यहाँ पे फोर्थ, चोरी करने वाले बालक को समस्यात्मक बालक कहा जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जो बालक शैक्षिक रूप से पिछड़ा है उनके विषय में सत्य है। फर्स्ट ऑप्शन है पढ़ाई में पिछड़ा है, सेकंड है घर व समाज में पिछड़ा है, थर्ड है सॉरी मानसिक रूप से पिछड़ा है, फोर्थ है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जो बच्चा शैक्षिक रूप से पिछड़ा है वह किस या किस विषय में सत्य है। तो आंसर दीजिए, पांच सेकंड है समय आपके पास में। आंसर करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा वह बच्चा पढ़ाई में पिछड़ा हुआ है, फर्स्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन हो गया हमारा, जो बच्चा या जो बालक मानसिक दृष्टि से पिछड़े हैं वे होते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है संवेदनशील, सेकंड है निष्ठावान, थर्ड है शक्तिशाली, फोर्थ है अनुशासनहीन। तो क्वेश्चन पूछा रहा है कि जो बच्चे मानसिक दृष्टि से पिछड़े होते हैं वो किस प्रकार के होते हैं। तो आंसर दीजिए, पांच सेकंड का समय आपके पास में। वह बच्चे अनुशासनहीन होते हैं, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा फोर्थ। सेशन हमारा यहीं समाप्त होता है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा। चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है, जिससे नोटिफिकेशन के माध्यम से वीडियो मिलती रहेंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।